आज बच्चों हमलब रहने जा रहें जी टेक्स्ट बुक ऑफ बियालोजी क्लास टेंथ का चेप्टर नंबर 11 अपने पहले जो एंपसी क्यूस का पैठी नंबर 11 का उस पेज़ पर अजी हमारा चेप्टर नंबर 11 होमियो स्टेसिस बिए अमलोग आचेगें भी पेंच नंबर 27 पे स्वेहन आमार पास है निफरोन अपनिया पिदिनी इस कंपोसे अफ अ फॉल्म इसक्ट एर्थ भी तरह देंपोलिक वेंच एंपनिक वेंग्ड दोड आपर अजिए लिए प्रेगर उड्वार दोर्य इसेप्ट एर्थ एंग्ड्यूर्यूर्य प्र्यूर्यूर्यूर्यू फिर है which substance is present at lower concentration in renal artery than in the renal vein so वो हारफा C part है glucose फिर है in a kidney machine what must we add the same concentration in diresis fluid and in the blood तो वो salt की concentration है फिर है the four structures listed are a part of human excretory system उसमें ये D part है ये D part है यानि के पहले kidney, फिर ureter, फिर bladder और फिर urethra ठीक है फिर है in a kidney machine which of the following passes from blood to the dialysis fluid वो है हमारे पास urea अब अग्रे पेज के देखते हैं के वहां हमारे पास qon से mcqs है ये मामन आगा है ये पेज नुमर पेज नुमर ती एक पे अग्रे पास 10 है which blood vessel carries blood with the lowest concentration of urea तो वो है अग्रे पास renal weight तो 11 है the process of hemodialysis is shown in the diagram थीक है the concentration of urea would be highest in the q मेर और और मेर ये q कार्ट मेर और आर पार्ट मेर जुरिया की concentration है और सब से ज्यादा हाइ होग तो फिर अग्रे जलीच पार्षी जजए और सब से ज्यादा हायों है फिर है चूस दे मिस्माच्ट तो वह बी बाइन लेटिक्स और टोइटो फिर है विच रो शोज दे सबस्तांसे दाटर प्रेसंट इन इच अफ दे स्टुक्टर्स अफ एक्स क्रीटरी सिस्टम फफ फफ हल्डी हूमन तो वह बी बाइन रेनल आठ्री में जूरिया होता है मा हुआ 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 है